हिंदुस्तान के कोने कोने से हजारों तरह की खाने पीने की चीजे में आप लोगों को रोज दिखा रहा होता हूँ लेकिन जिस चीज की मेकिंग में आपको आज दिखा रहा हूँ ऐसा कुछ भी आपने कभी भी कहीं भी बनते वे नहीं देखा होगा आपके हिंट के लिए सिर्फ इतना बताऊंगा कि इसे बनाये जाता है गोवा में और इसको पीने के बाद दिमाग चलता नहीं है दोडने लगता है तो इस अनोखी चीज को जानने के लिए वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखेगा गाईज मज़ा आ जाएगा आपको अभी हमें गोवा में और आज हम आपको गोवा की काजू से बनने वाली तीन ट्रडिशनल ड्रिंक्स की मेकम दिखाएंगे तो सबसे पहले देखे काजू के जो फल है वो इकटे किये जा रहे हैं और जो कैशू एपल पक्के पेट से नीचे गिर जाते हैं किवल उन्हें ही इकटा किया जाता है उनसे ही ये ड्रिंक्स बनती है तो ये देखे धेर सारे कैशू एपल इन्होंने इकटे करनी है अब काजू के फल से जो काजू का नट है उसको रिमूव कर दिया जाएगा और ये जो अपना कैशू एपल है इसे लाकर यहां पर इकटा किया जाएगा जहां इसकी स्टॉम्पिंग की जाएगी स्टॉम्पिंग यानि कि इसको कुछला जाएगा तो देखें यह जो आंटी ह ये अब इन Cashew Apples के उपर आ गई हैं गंबूर्स पहन कर और लिटरली देखे पैरों से दबा दबा कर इने कुचला जा रहा है और ये इसलिए क्या जा रहा है इन्हें कुचलने से इस Cashew Apples के अंदर से रस निकलेगा उस रस से यहां पर ड्रिंक्स तरियार की जाएंगी तो य ये देखिए आंटी Cashew Apples के उपर खड़ी है और अपने दोनों पैरों से अथी तरीके से इन Cashew Apples को कुचल रही है कि कुचल कुचल के इनके अंदर से रस निकले आप में से बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि पैरों से कुचली हुई चीज का जो रस निकला है उससे हम कैसे पी सकते हैं लेकिन पूरा गो आइन ड्रिंक्स का दिवाना है और पैरों से कुचल कर बनाना इन लोगों की मजबूरी है क्योंकि काजू के फल से जो ये रस निकलता है ये बहुत कोरोजिव होता है तो किसी भी मशीन में अगर इससे निकाला जाए उस मशीन में बहुत जल देख सकते हैं बाकी अपने बचे के कैश्व एपल को देखें इकठा किया जा रहा है इकठा करने के बाद देखें इन्हें एक प्लास्टिकी बोरी के अंदर बांध दिया गया है और इसके उपर लाकर एक बहुत बड़ा पत्थर रख दिया है जिसके वजन से दब दब कर और रस निकल रहा है और इसके उपर एक और पत्थर रख दिया है तो अब इन पत्थरों के बजन से दब दब कर रस निकलता रहेगा और उसे इकठा किया जाएगा तो ये देखें धेर सारा रस ये निकल कर इकठा हो चुका है काजु के फल का अब इसे दूसरे बरतन में जारहा है और ये जो रसे कठा हुआ है ये अभी पीने योग्य नहीं है इसे अभी तैयार किया जाएगा पीने योग्य बनाया जायेगा उसके लिए देखिए सबसे पहले इस रस को बोरी से चान कर मिट्टी के बरतलों में रख दिया जाएगा जहां इसे तीन दिन के लिए छोड़ दिया जाएगा और यहां पर फर्मेंट होगा अभी देखिए तीन दिन हो चुके है रस अपना फर्मेंट हो चुका है अब इसे बाहर निकाला जा रहा है और यहां से डाला जा रहा है इन प काजू का रस है उसे पकाया जाएगा और ये काम भी इस भान को सील बंद करके किया जाएगा तो देखे इसके उपर मिट्टी का मटका रख दिया गया है जिसे रसी और मिट्टी की सहाइता से प्रोपर सील पैक किया जा रहा है कि इस काजू के रस के गरम होने से जितनी भी व निभरा रहता है उस ठंडे पानी में ये जो भाप है वो कूल डाउन हो जाएगी और कनवर्ट हो जाएगी इस लिक्विड में जिसे बोलते हैं उर्राग तो ये जो उर्राग है इसमें 10 से 15% अलकोहल होती है और इसकी बनी कोक्टेल्स पूरे गोवा में फेवरेट है लेकिन उर्राग में प्रोडक्ट नहीं है में प्रोडक्ट है फैनी उसे बनाने के लिए उर्राग को काजू के रस के साथ मिला के फिर से डिस्टिल किया जाएगा और तब जो लिक्विड बनेगा वो होता है फैनी जिसमें की 40 से 50% अलकोहल होती है और इसके लिए गोवा में दख देता है यह तीनों ही ड्रिंक्स गोवा की ट्रडिशनल ड्रिंक्स और पिछले 400 सालों से यहाँ पर बनाई जा रही है और इन्हें बनाने में लगती है बहुत ज्यादा मेहनत बट क्योंकि यह अलकोहलिक है और मैं ड्रिंक नहीं करता हूं तो आपको पीकर नहीं बता हूंगा बट अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो अपने उन दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जुरू कीजिए का जिनके साथ आपका गोवा जाने का प्लैन हो और ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो कीजिए